एवरीवन, आप सभी का स्वागत करती हूँ स्टडी 24 Official में। आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे DSSSB की तरफ से एक और यहाँ पर नोटिस आया था। इसमें हम बात करेंगे जो Result है, Result में जो कट ऑफ अगर हम देखते हैं या फिर अगर बात करेंगे यहाँ पर कितने कैंडिडेट्स हैं जो शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, तो काफ़ी ये चौंकाने वाली न्यूज़ निकल कर आ रही है, क्योंकि इस वीडियो में हम यहाँ पर देखेंगे जो नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स हैं ऑलमोस्ट यहाँ पर जो Vacancies हैं वो खाली ही जाएंगी। किस तरह से वो सारी बात हम इस वीडियो में करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूँगी, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो उन सभी का स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करते हैं। स्पेसिफिकली अगर बात करते हैं DSSSB के अंडर जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं उनका स्टडी मटेरियल हम आपको देते हैं, including with their previous year question paper, mock test, practice set. ये सारा मटेरियल आपको काफ़ी मिनिमम चार्जेस में दिया जाता है। तो दिए गए नंबर के ऊपर आप ज़्यादा जानकारी ले सकते हो WhatsApp मैसेज करके। अब हम बात करते हैं ये जो नोटिस आया था इसमें हम बात करेंगे, ये जो नोटिस है इसमें एक Result जारी किया है जो कि है TGT उर्दू फीमेल का, और इसका पोस्ट कोड है 53/21। इसमें चौंकाने वाली खबर यहाँ पर ये देखने को मिल रही है कि यहाँ पर जो टोटल Vacancies निकली थी, वो जो एडवर्टाइज्ड हुई थी Vacancies, वो थी 571, जिसमें कि यूआर की 262 थी, काफ़ी नंबर है, ईडब्ल्यूएस की 20 है, ओबीसी की 151, एससी की 93 और एसटी की 45। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो नंबर ऑफ Vacancies है वो काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन चौंकाने वाली खबर यहाँ पर ये आ रही है कि यहाँ पर जो सिर्फ शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ 57 हैं। देखने से साफ पता चल रहा है कि ऑलमोस्ट जो हमारे यहाँ पर 10% भी Vacancies बच्चों ने क्वालिफाई नहीं की हैं, और इवन कि इन 57 कैंडिडेट्स में भी कुछ ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जो ई डोजियर के टाइम अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो सबमिट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जो कट ऑफ देखने को मिल सकती है फीमेल की वो है ईडब्ल्यूएस की 108, यूआर की हम देख सकते हैं 83। हालांकि जो मेल की थी कट ऑफ वो तो काफ़ी कम देखने को हमने हमें मिली है, लेकिन ओबीसी की 73, एससी की 66, एसटी की 70, पीएच की 70। और इसके जो ई डोजियर के लिंक ओपन हुए हैं वो हुए हैं 24/12/2021 से लेकर 7/1/2022 के बीच आप इन डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर सबमिट कर सकते हो। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you so much.